हेलो बच्चों बच्चों आज की इस वीडियो में चैप्टर अपना होने वाला इलेक्ट्रिसिटी और बेटा हम लोग टॉपिक डिस्कस करने वाले हैं electric potential and potential difference, जिसमें हम लोग डिस्कस करेंगे टू मार्क्स के क्वेश्चन। वीडियो स्टार्ट करने से पहले बच्चों आपको हम देना चाहते हैं एक इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन। वो इंफॉर्मेशन क्या है आपके लिए हम लोग लेके आए हैं क्या one shot important topic wise question, mind map और mark wise question, two marks, three marks, five marks. ये सारी वीडियो आपको कहां मिलेंगी, यहां पे देखिएगा आपका आई बटन गिवन है, यहां पे क्लिक करो, ये सारी वीडियो आपको मिलने वाली है फ्री ऑफ कॉस्ट में। तो आइए बच्चों हम लोग स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को।
यहां पर आपका पहला क्वेश्चन दिया हुआ है, a name, name a device that you can use to maintain a potential difference. Potential difference maintain करने वाली ऐसी डिवाइस का नाम बताओ जो कि Potential Difference मेंटेन करती है कंडक्टिंग वायर के अंदर, ठीक है। And explain the process, process भी एक्सप्लेन करना है by which this device does so, किस तरीके से ये Potential Difference मेंटेन करनी है, करती है, ये प्रोसेस भी हमें यहां पर बताना है। ये क्वेश्चन आपका पूछा गया था 2013 में, 2013 के आपके बोर्ड एग्जाम्स में पूछा गया है। तो चलिए किस तरीके से कौन करता है, क्या होता है Potential Difference। Potential Difference ये होता है जब किसी कंडक्टिंग वायर के अंदर इलेक्ट्रॉन्स जो है वो इलेक्ट्रॉन्स फ्लो होते हैं, यानी कि इलेक्ट्रॉन्स जो है, कोई कंडक्टिंग वायर है, ये कंडक्टिंग वायर के अंदर जो इलेक्ट्रॉन्स हैं, ये इलेक्ट्रॉन्स को फ्लो करवाना है। फ्लो कौन करेगा? ऐसा तो है नहीं कि ये ऑटोमेटिक फ्लो होने लग जाएंगे, नहीं, ये रैंडम मोशन कर रहे होते हैं, तब तक इसके अंदर कोई इलेक्ट्रॉन, कोई करंट नहीं बह रहा होता है, ठीक है। अब जैसे ही ये सर्टेन डायरेक्शन में मूव करते हैं तो भाई सर्टेन डायरेक्शन में किसी को तो मूव कराना पड़ेगा। अब कौन मूव कराएगा इसको? तो इसको मूव करवाने के लिए एक Potential Difference क्रिएट करना होता है, यानी कि इधर से इनके धक्का लगाना होता है, इधर से पुश करना होता है या इधर से पुश करना होता है इलेक्ट्रॉन्स को, तब जाकर ये एक डायरेक्शन में मूव करना स्टार्ट करते हैं। और वो पुश कौन करता है, वो पुश वो कौन देता है, वो फोर्स वो देता है Potential Difference. और Potential Difference किससे क्रिएट होता है? या तो आप इलेक्ट्रिक प्लग के द्वारा, इलेक्ट्रिक जो प्लग होता है उसके द्वारा Potential Difference क्रिएट किया जा सकता है, या फिर बैटरी या सेल के द्वारा Electric Potential Difference क्रिएट किया जा सकता है। तो हम यहां पर मान लो कि बैटरी या सेल के द्वारा क्या करते हैं, Potential Difference क्रिएट करते हैं, और इससे क्या होता है कि ये इलेक्ट्रॉन एक सर्टेन डायरेक्शन में मूव करना स्टार्ट कर देते हैं, ठीक है। तो कौन करवा रहा है Potential Difference मेंटेन, सेल या बैटरी। अच्छा, ये करते कैसे हैं? Explain the process by which this device does so. करते कैसे हैं, किस तरीके से Potential Difference क्रिएट होता है? You know that that market में ड्राई सेल वाली बैटरी मिलती है, ले, ले, लेड, लेड एसिड बैटरी मिलती है, लिथियम आयन वाली बैटरी मिलती है, रिचार्जेबल बैटरीज मिलती है, बहुत सारी बैटरीज मिलती है, ठीक है। तो यहां पर होता क्या है कि ड्राई सेल के अंदर, ड्राई सेल के अंदर क्या होता है, <coughs> यहां पर इस तरीके से एनोड एक तो होता है, एनोड बीच में होता है, मान लो एनोड है, और एक होता है आपका यहां पर कैथोड, ठीक है, एनोड और कैथोड होता है। बीच में जो ये सॉल्यूशन होता है वो सॉल्यूशन आपका काय का होता है, इलेक्ट्रोलाइट सॉल्यूशन होता है यहाँ बीच में, ठीक है, ये इलेक्ट्रोलाइट सॉल्यूशन होता है। हो सकता है कि ये ग्रेफाइट की हो, ये ग्रेफाइट की हो और ये जिंक की हो, है ना, जिंक या ग्रेफाइट या कोई भी, अ, एनोड और कैथोड दोनों अलग-अलग होते हैं, एक एनोड होता है एक कैथोड होता है। एनोड पर नेगेटिव होता है और एक पर मान लो इसके ऊपर पॉजिटिव है तो इसके ऊपर नेगेटिव होता है। ये इलेक्ट्रोलाइट सॉल्यूशन क्या करता है, ये इलेक्ट्रोलाइट सॉल्यूशन के अंदर ही कुछ ऐसी केमिकल रिएक्शंस होती है। ये इलेक्ट्रोलाइट सॉल्यूशन जो होता है वो आज का आपका N H four C L हो सकता है, अमोनियम क्लोराइड हो सकता है, आपका सल्फ्यूरिक एसिड हो सकता है, है ना। तो यहां पर ये क्या करते हैं, H two S O four, N H four C L, ये क्या करते हैं, आयंस बनाते हैं, है ना, और ये आयन ही मूव करते हैं और ये आयन ही क्या करते हैं, Potential Difference क्रिएट करते हैं। अच्छा, किस तरीके से प्रोसेस होता है ये प्रोसेस जो है आपका, किसी बैटरी या सेल के अंदर, यहां पर इस तरीके की कोई बैटरी है मान लो, ठीक है, यहां पर ऊपर की तरफ मान लो कैथोड है और नीचे की तरफ एनोड है। अच्छा, एनोड है तो यहां पर एक्सेस ऑफ इलेक्ट्रॉन्स होंगे, एनोड है तो यहां पर एक्सेस ऑफ इलेक्ट्रॉन होंगे और बीच में यहां पर आपका इलेक्ट्रोलाइट सॉल्यूशन है। अब जैसे ही एक्सेस ऑफ इलेक्ट्रॉन है तो ये इलेक्ट्रॉन्स क्या होते हैं, ये इलेक्ट्रॉन्स यहां से इलेक्ट्रोलाइट सॉल्यूशन को पार करके क्रॉस करके कैथोड के पास नहीं आ पाते। पर जैसे ही हम क्या करते हैं, इससे किसी कंडक्टिंग वायर से कनेक्ट करते हैं, इसे जैसे ही कंडक्टिंग वायर से कनेक्ट करते हैं तो ये इलेक्ट्रॉन्स यहां से मूव करना स्टार्ट करते हैं और मूव करते करते यहां पर कैथोड के पास आ जाते हैं। अब जैसे ही एक इलेक्ट्रॉन यहां से निकल के कैथोड के पास आया तो यहां ये इलेक्ट्रोलाइट सॉल्यूशन के अंदर क्या होता है, जैसे H two S O four है मान लो यहां पर, तो H two S O four का कोई सॉल्यूशन है, है ना, सल्फ्यूरिक एसिड, तो यहां पर ये H प्लस आयन बन जाएंगे और ये सल्फ्यूरिक एसिड के माइनस आयन बन जाएंगे। समझ में आ रहा है, सल्फ्यूरिक H प्लस वाले आयन बन जाएंगे यहां पर और यहां पर सल्फ्यूरिक एसिड के माइनस वाले आयन बन जाएंगे। ये प्लस वाले यहां पर जाएंगे, इससे इलेक्ट्रॉन लेंगे, है ना, और वापस से क्या हो जाएंगे, न्यूट्रलाइज हो जाएंगे। ये सल्फ्यूरिक एसिड वाले माइनस वाले इधर आ जाएंगे और इसको इलेक्ट्रॉन दे देंगे, ठीक है। तो इस तरीके से एक सर्किट बन जाता है, पूरे इलेक्ट्रॉन इस तरीके से घूमने लग जाते हैं और ये इलेक्ट्रोलाइट सॉल्यूशन इलेक्ट्रॉनों का आदान प्रदान करता रहता है। और यहां से क्या होता है, अगर कोई लोड लगा दिया गया तो ये बल्ब क्या हो जाता है, इल्यूमिनेट, है ना, ये बल्ब जो है आपका इल्यूमिनेट हो जाता है, जल जाता है, ठीक है। तो इस तरीके से ये बैटरी आपकी Potential Difference क्रिएट करती है किसी भी कंडक्टिंग वायर के अंदर या किसी भी इलेक्ट्रिक सर्किट के अंदर Potential Difference क्रिएट करती है। ये प्रोसेस होता है, अ, किसी भी सर्किट के अंदर या किसी भी इलेक्ट्रिक सर्किट के अंदर Potential Difference क्रिएट करने का। Now move to the next, next question पे चलते हैं आपका। यहां पर ये दिया हुआ भी है सॉल्यूशन। सॉल्यूशन क्या दिया हुआ है आपको, a cell, a और a battery can be used to maintain a potential difference between the ends of the conductor. यही अब मैंने अभी बताया था आपको। The chemical reactions within a cell generates the potential dif-, potential difference. Chemical reaction ही क्या करती है, जनरेट करती है potential difference across the terminals of the cells, है ना, सेल के टर्मिनल्स पर, जो अभी मैंने बताया था पॉजिटिव टर्मिनल और negative terminal. Even when no current is drawn from it, कोई सा भी करंट जब तक इस पे फ्लो नहीं लिया जाता, कोई करंट नहीं लिया जाता, तब भी होता है ऐसा। When it is connected to a conductor it produce an electric current, और जब इसे किसी कंडक्टर से कनेक्ट कर देते हैं तब क्या करता है, ये प्रोड्यूस करता है electric current and maintain the potential difference across the ends of the conductor. और क्या करता है, सेल और बैटरी मेंटेन करती है Potential Difference. आपको समझ।
तो बच्चों इसी के साथ हम लोग करते हैं वीडियो का एंड। आई होप आपको वीडियो काफी पसंद आया होगा, आपने काफी एंजॉय किया होगा। बच्चों वीडियो को एंड करने से पहले आपको हम देना चाहते हैं इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन, वो क्या है कि बच्चों हम लोग आपके लिए लेके आए हैं one shot important topic, topic wise question, mind map और मार्क वाइज वीडियो। और बेटा ये सारा सब कुछ आपको मिलने वाला है। यहाँ पे देखिएगा आई बटन है, इस पर क्लिक करिए, ये सारी वीडियो आपको मिलेंगे फ्री ऑफ कॉस्ट। तो बच्चों इसी के साथ करते हैं वीडियो को एंड। Good bye.